जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दिसंबर महीने की टॉप थ्री सरकारी विभाग की वेकेंसी के बारे में, जिसका कि ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। देखिए तीन विभाग की वेकेंसी के बारे में बताऊंगा दोस्तों। जिस भी विभाग का क्वालिफिकेशन आपकी क्वालिफिकेशन से मैच करता हो ना, उसमें आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर आपकी मर्जी हो तो एक वेकेंसी में अप्लाई कीजिए, आपकी मर्जी हो तो दो में, या फिर आपकी मर्जी हो तो आप तीनों की तीनों वेकेंसी में इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कौन कौन से लोग फॉर्म को फिल कर पाएंगे, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। इससे पहले अगर वीडियो पे आप सभी लोग पहली बार हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब यहाँ पे काफी सारे बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करना ही नहीं जानते हैं, तो देखिए यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। ये जो ब्लैक पट्टी में सब्सक्राइब लिखा हुआ है दोस्तों, उस पर सिंपली क्लिक कर देना है और ऑल के बटन पर क्लिक कर देना है, जिससे होगा क्या कि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपके मोबाइल तक पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे हैं दिसंबर महीने की टॉप थ्री सरकारी विभाग की वेकेंसी के बारे में। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो पहली विभाग है, पहली वेकेंसी का नाम है, उस विभाग का नाम है डी ट्रिपल एस बी, जिसका फुल फॉर्म होता है Delhi subordinate service selection board, जिसे हम लोग हिंदी में यह कह सकते हैं दोस्तों jail warden matron group C नई भर्ती आ गई है, जिस पर कि मैंने कल भी वीडियो बनाया था और डिटेल से उसमें इंफॉर्मेशन आपको दिया था। देखिए अगर इस वैकेंसी की अगर मैं बात करूंगा ना, तो अलग अलग पदों पर भर्ती आई है दोस्तों, जैसे jail warden, matron, lab attendant, उसके अलावा कंप्यूटर ऑपरेटर, उसके अलावा जीरोक्स ऑपरेटर, मतलब कई सारे पदों पे भर्ती आई है, जिसमें कि अगर आप दसवीं पास हो तो भी अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, उसके अलावा अगर आईटीआई भी कर रखा है ना, तो भी आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो आठ सौ तिरसठ पदों पे ये भर्ती आई है दोस्तों, और योग्यता सभी लोग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, आईटीआई, डिप्लोमा कुछ भी किए हो तो दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रकार के पदों पे भर्ती आई है, जैसा कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया भी था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है ना, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर जा करके देखिए, क्योंकि उसमें मैंने डिटेल इंफॉर्मेशन दे रखा है। उम्र सीमा की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों, तो देखिए मिनिमम एज यहाँ पे 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम एज 37 साल रखा गया है। एज में रिलैक्सेशन भी दिया जा रहा है, कहने का मतलब ही छूट भी मिल रहा है। कितना छूट मिलेगा तो वही जो मिलता है, जैसे कि ओबीसी के कैंडिडेट को तीन साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को यहाँ पे पाँच साल का छूट दिया जाएगा, जो कि हर वैकेंसी में मिलती है दोस्तों, और इस वैकेंसी में भी आपको देखने को मिलेगा। फीस कितना लग रहा है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉर्म को फिल करने के लिए पैसा नहीं लगेगा दोस्तों। अगर आप जनरल कैटेगरी हैं या फिर ओबीसी कैटेगरी है दोस्तों, तो आपसे सौ रुपये लिया जाएगा। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो आपसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा, यानी कि यहाँ पे आप लोग बिल्कुल निःशुल्क फॉर्म को फिल कर सकते हो। तो ये अच्छी बात है। अब इसका ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट होगा ये देख लेते हैं। तो दोस्तों ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इक्कीस नवंबर से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है और जो लास्ट डेट होने वाला है वो होगा बीस दिसंबर दो यानी कि कहने का मतलब है टोटल एक महीने का समय आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों अलग अलग पदों पे भर्ती आई है। आ, मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी लगा दे रहा हूँ, ये सभी आप सभी लोग देख सकते हो कि कौन कौन से पदों पे भर्ती आई है। जिसमें भी आपकी मर्जी हो उसमें आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये तो हो गई वेकेंसी नंबर वन। अब मैं आपको बताता हूँ वेकेंसी नंबर दो के बारे में। तो दोस्तों विभाग का नाम है भारतीय वायुसेना। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वायुसेना में ये भर्ती आई है जिसका नाम है एफ कैट। जी हाँ दोस्तों, एफ कैट भारतीय वायुसेना में यह भर्ती आई है। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो 327 पदों पे यह भर्ती आई है। दोस्तों यहाँ पे आपको 327 पद जरूर दिख रहे होंगे, लेकिन अलग अलग पदों पे भर्ती आई है दोस्तों, जिसमें कि अगर आप बारहवीं पास हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन पास हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ दोस्तों, खाली आप ये जान लीजिए कि हाँ भारतीय वायुसेना में भर्ती आई है, जिसका कि ऑनलाइन आवेदन जो है वो एक दिसंबर से लेकर के 30 दिसंबर 2023 तक चलेगा। योग्यता की बात करेंगे तो सभी बारहवीं और ग्रेजुएशन पास के जो छात्र छात्राएं हैं यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और उम्र सीमा की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो मिनिमम एज यहाँ पे 20 साल रखा गया है, मैक्सिमम किसी किसी पोस्ट के लिए 24 साल और किसी किसी पोस्ट के लिए 26 साल रखा गया है। तो देख लीजिएगा आप किस एज क्राइटेरिया के अंतर्गत में आते हो, उस पदों पर आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म को फिल करने के लिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा नहीं लिया जाएगा। सभी ऑल कैंडिडेट की मैं बात करूंगा तो आपसे ढाई सौ रुपये यहाँ पे फीस लिया जाएगा फॉर्म को फिल करने के लिए। तो भारतीय वायुसेना में एफ कैट की तरफ से ये भर्ती आई है दोस्तों, जो कि पूरी तरीके से परमानेंट भर्ती है। चार साल वाला ये समझ समझ लीजिएगा, ठीक है ना। पूरी तरीके से सरकारी भर्ती है, गवर्नमेंट भर्ती है। आइए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। इस लिस्ट में तीसरी वैकेंसी और सबसे लास्ट वैकेंसी के बारे में बताने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अभी तक आप हमारे यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो ना तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने दे दिया है, उस टेलीग्राम चैनल से भी आप लोग ज्वाइन हो जाइए, वहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। आइए अब मैं आपको बताता हूँ इस लिस्ट में जो तीसरी वैकेंसी है उस वैकेंसी का नाम है दोस्तों एस बी आई क्लर्क। जी हाँ दोस्तों, एस बी आई क्लर्क, इस पर मैंने एक सेपरेटेड वीडियो पहले से बना रखा है दोस्तों, जिसमें कि पूरा डिटेल से मैंने आपको बताया है नंबर ऑफ टोटल पोस्ट कितने हैं, एज, सैलरी, सिलेक्शन प्रोसेस, सारा बेसिक डिटेल मैंने आपको उस वीडियो में दिया है। अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो जा करके आप सभी लोग देख सकते हो, ठीक है ना। नंबर ऑफ टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो सत्तासी सौ तिहत्तर पदों पर यह भर्ती आई है। और देखिए जनरली तौर पे ये देखा जाता है दोस्तों कि क्लर्क की अगर भर्ती आती है ना तो नंबर ऑफ टोटल पोस्ट जो है इतना ज़्यादा नहीं रहता है। तो यहाँ पे बम्पर पदों पे जो है क्लर्क के पोस्ट पे भर्ती आई है। और इसमें योग्यता की अगर मैं बात करूंगा ना तो सभी ग्रेजुएशन पास छात्र और छात्राएं अप्लाई कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि अगर आपने बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी कर रखा हो, आपके चाहे कितने भी परसेंटेज मार्क्स हो, तो आप यहाँ पे अप्लीकेबल है, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। उम्र सीमा की अगर मैं बात करूंगा तो मिनिमम एज यहाँ पे 20 साल और मैक्सिमम एज 28 साल रखा गया है। आर का मतलब होता है रिलैक्सेशन, यानी कि जो ओबीसी के कैंडिडेट है उनको 3 साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को यहाँ पे 5 साल का एज में छूट दिया जाएगा दोस्तों।
वो चीज़ आपको देखने को मिलेगा। फॉर्म को फिल करने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा पैसा लग रहा है। फीस की मैं बात करूंगा दोस्तों तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से साढ़े सात सौ रुपये लिए जाएंगे। वहीं पे अगर आप एससी, एसटी या फिर फीमेल फीमेल कैंडिडेट हो तो यहाँ पे आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा, यानी कि बिल्कुल निःशुल्क आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। अप्लाई इसका कब से स्टार्ट होगा है दोस्तों, तो सत्रह नवंबर से ऑलरेडी इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। और लास्ट डेट की अगर मैं बात करूंगा तो सात दिसंबर 2023 तक इसका ऑनलाइन आवेदन चलेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि अभी आपके पास लगभग 14-15 दिन का समय है, आप लोग अभी फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो, ठीक है ना। तो दोस्तों ये तीन वैकेंसी हो गई। पहली वैकेंसी की मैं बात करूंगा तो डी ट्रिपल एस बी, जिसे कि हम लोग हिंदी में jail warden matron group C नई भर्ती आई है, जिस पर मैंने शॉर्ट वीडियो तो बनाया ही है और उसके अलावा सेपरेटेड वीडियो भी मैंने आपको बताया है दोस्तों कि आप मेरे चैनल के माध्यम से देख सकते हो। उसके अलावा दूसरी वैकेंसी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स में ये भर्ती आई है, एफ कैट के तरफ से ये भर्ती निकाली गई है। और तीसरी बात की अगर मैं बात करूंगा तो एस बी आई क्लर्क में ये भर्ती आई है, जिसमें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट सत्तासी सौ तिहत्तर पदों पे ये भर्ती आई है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए ये तीनों भर्ती के रिगार्डिंग में अगर आपका किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत हो ना तो कमेंट सेक्शन आपका खुला है, आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।